हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आप लोगों को एक वीडियो और यहाँ पे बनाने वाला हूँ iPhone से रिलेटेड। यहाँ पे ये वीडियो होने वाली है कि आपको iPhone 15 pro के लिए वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। इसका आप भी मुझे आंसर दीजिए और मैं भी आप लोगों को आंसर दूंगा। ये क्वेश्चन भी मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ आप लोगों से कि वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो अभी इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि जो क्रेडिट कार्ड्स होते हैं ना, क्रेडिट कार्ड कौन सा बेस्ट क्रेडिट कार्ड यहाँ पे रहने वाला है। मेरा एक दोस्त iPhone 15 pro के लिए यहाँ पे वेट कर रहा है, वो खरीदना चाहता है, तो बेस्ट कार्ड कौन सा रहने वाला है वो मैंने वीडियो बनाई थी। अगर आपको देखनी है तो आप इधर जाके आप देख सकते हो, आई बटन में आपको वो वीडियो यहाँ पे मिल जाएगी। लेकिन आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि उसे वेट भी करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए या फिर iPhone 14 ही ले लेना चाहिए। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताता हूँ, जो जो iPhone 15 है ना, उसके अंदर एक डिफरेंस आने वाला है कि डिस्प्ले यहाँ पे चेंज होने वाली है। जो एक मेन रीजन है ना iPhone 15 खरीदने का, 15 या फिर 15 प्लस खरीदने का, वो है डिस्प्ले यहाँ पे चेंज हो रही है। डिस्प्ले में एक चेंज आ रहा है कि है ना, वहाँ पे डायनामिक आइलैंड वहाँ पे आ रहा है, तो वो वाला उसके अंदर चेंज एक होने वाला है। जो नॉन प्रो सीरीज है ना, वो उनके अंदर ये चीज़ यहाँ पे चेंज होने वाला है। लेकिन जो प्रो मैक्स के अंदर बोला जा रहा है ना कि है ना, आप लोगों को एक मतलब उसके अंदर ना कैमरा के अंदर चेंज मिलेगा। एक तो टाइप सी के अंदर उसके अंदर चेंज मिलने वाला है और आप लोगों को उसके अंदर जो मेन बिग वो कैमरा का एक चेंज यहाँ पे मिलने वाला है। तो वहाँ पे प्रो मैक्स के लिए भी लोग यहाँ पे वेट कर सकते हैं और प्रो सीरीज़ के लिए भी वेट कर सकते हैं, क्योंकि कैमरा में उसमें चेंज होने वाला है। नॉन प्रो सीरीज़ में 48 मेगापिक्सल का यहाँ पे कैमरा आने वाला है और साथ ही साथ में डिस्प्ले में भी वहाँ पे चेंज होने वाला है। लेकिन जो वो वेट कर रहा है, जिस चीज़ के लिए वो वेट कर रहा है, जो वो वेट कर रहा है iPhone 15 pro के लिए, जितनी भी अब तक लीक्स आई है, मैं उसने रिसर्च किया है थोड़ी बहुत, मैंने भी देखा है, तो जितनी भी लीक्स आई है ना, उसके अकॉर्डिंगली iPhone 15 के अंदर कोई भी चेंज नहीं है, कोई भी बड़ा चेंज यहाँ पे इस साल नहीं होने वाला है। जो टाइप सी वाला चेंज है, टाइप सी वाला चेंज बहुत ही मतलब कोई यूज़फुल चेंज नहीं है, नॉर्मल लोगों के लिए कोई भी यूज़फुल नहीं है। और मैं ये कहूँगा जो ज़्यादा भी बड़े लोग हैं उनके लिए भी कोई यूज़फुल नहीं है। लाइटनिंग वाला काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता था मेरे ओपिनियन से। मैं अगर बताऊँ ना तो मुझे ज़्यादा लाइटनिंग वाला पसंद था। मैंने कभी भी है ना iPhone यूज़ नहीं किया है, iPhone मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं अगर मेरा पर्सनली बताऊँ कि मुझे कभी लेना होता तो मैं लाइटनिंग वाला ही लेता। अगर मेरे पास दो ऑप्शन रखे जाते हैं तो मैं लाइटनिंग वाला ही लेता। तो ये वाला कोई भी खास चेंज नहीं है। इसके बाद में एक चेंज आ रहा है उसके अंदर है ना, जो स्लाइडिंग बटन है, साइलेंट बटन है, वहाँ एक्शन बटन डाला जा रहा है। तो वो भी मैं अगर मुझे ऑप्शन मिले तो मैं स्लाइडिंग वाला ही लूँगा। एक्शन बटन का इतना कोई खास इतना नहीं होने वाला। लोग बोल रहे हैं कि हाँ ये चेंज आ रहा है, टाइप सी आ रहा है, वो आ रहा है, वो आ रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मुझे पर्सनली ऑप्शन दिए जाएँ तो मैं वो वाला पिक करने वाला हूँ। लेकिन अब उसे कहने वो कह रहा है कि 15 pro के लिए वेट तो करते हैं, तो वहाँ पे आप लोग मेरे को ये चीज़ भी कमेंट कराओ कि सच में वेट करना चाहिए, क्योंकि अभी जो 14 pro के ऊपर ऑफर चल रहे हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स चल रहे हैं। इससे पहले कभी इतने ऑफर्स नहीं चले, तो अभी उस पर है ना 14 pro पे काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स चल रहे हैं कम कंपेयर टू अभी 15 आएगा तो उसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा ऑफर्स आने में, तो वो काफ़ी महंगा भी होने वाला है। इस बार ही काफ़ी ज़्यादा महंगा होने वाला है, उसके काफ़ी ज़्यादा प्राइसिंग यहाँ पे इंक्रीज़ होने वाली है, क्योंकि सौ सौ डॉलर बोला जा रहा है कि यूएस में इंक्रीज़ होगी, तो इंडिया में तो ज़्यादा ही होने वाली है, ये चीज़ तो कंफर्म है। तो ज़्यादा ही प्राइसिंग में आपको सेम स्पेक्स मिल रही है। तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताना कि हमें वेट करना चाहिए फिर iPhone 14 pro यहाँ पे ले लेना चाहिए। और वीडियो के लास्ट में मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि अभी तक है ना जो इनको 15 pro max लेना था वो खुश हो रहे थे कि है ना हमें तो अल्ट्रा वाइड मिल जाएगा, सिक्स एक्स पेरिस्कोप लेंस वहाँ पे मिल जाएगा, डिस्प्ले वगैरह भी बड़ी डिस्प्ले मिल जाएगी। तो उन लोगों को मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि अभी लेटेस्टली एक लीक आई है, मेरे दोस्त ने अभी मेरे को सेंड किया अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा था कि है ना जो 15 pro max है ना वो नॉर्मल ही रहने वाला है, उसमें कोई सिक्स एक्स पेरिस्कोपिक लेंस यहाँ पे नहीं आने वाला है। तो ये किसके अंदर आने वाला है ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लीक चली थी, ये चीज़ तो कंफर्म है कि सिक्स एक्स पेरिस्कोपिक लेंस आएगा। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक फोटो दिखाता हूँ, उस फोटो में आप देख सकते हो यहाँ पे साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है 15 pro, 15 pro max और 15 ultra यहाँ पे है। तो अल्ट्रा यहाँ पे आने वाला है जिसके अंदर सिक्स एक्स पेरिस्कोपिक लेंस होने वाला है और इसकी प्राइसिंग होने वाली है वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। अभी तक कोई वो नहीं है कि कंफर्मेशन इतनी होगी, लेकिन इससे ज़्यादा मतलब इससे कम नहीं होने वाली है, इसके बराबर या फिर इससे ज़्यादा ही यहाँ पे होने वाली है। इससे कम तो बिल्कुल भी इसकी प्राइसिंग नहीं होने वाली है। जो लोग खुश हो रहे थे 15 pro max लेंगे हम, जिसमें सिक्स एक्स पेरिस्कोपिक लेंस मिल जाएगा और थोड़ा बहुत तो चेंज आएगा, लेकिन उसके अंदर भी अब सेम चेंजेस है जो इसके अंदर मिलने वाले हैं, जो 15 pro के अंदर मिलने वाले थे वही सेम चेंजेस होने वाले हैं। तो अब जिस तरीके से आप लोगों ने देखा था पिछले साल है ना iPhone ने 13 और 14 में कोई डिफरेंस यहाँ पे नहीं रखा था, जीरो डिफरेंस यहाँ पे रखा था। उसी तरीके से इस साल 14 pro और 15 pro या फिर 15 pro max और 14 pro max में कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस टाइप सी वगैरह का चार्ज है। वो भी इसलिए चेंज है क्योंकि एक यूरोपियन गवर्नमेंट ने उस पर रिस्ट्रिक्शन लगाई थी कि टाइप सी लेके आओ, इसलिए लेके आया जा रहा है, अदरवाइज वो भी नहीं लेके आया जाता। तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताओ कि अगर सच में अल्ट्रा आता है तो वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि 14 pro और प्रो मैक्स में कोई भी चेंजेस इस साल नहीं आएंगे, बस वही आएंगे जो नॉर्मल चेंजेस है। तो अगर वो दो चेंजेस को देखा जाए, टाइप सी वाला और एक्शन बटन वाला है, अगर उन दो चेंजेस को देखा जाए तो उस हिसाब से तो 14 pro is the best मैं आपको कहूँगा, क्योंकि प्रोसेसर में हल्का फुल्का तीन हल्का फुल्का चेंज आएगा, थ्री एन एम पे बोला जा रहा है कि आएगा, लेकिन उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं आता है इतना, आपको स्पीड पे इतना डिफरेंस यहाँ पे नहीं आता, क्योंकि छोटी स्क्रीन होती है और इतने पावरफुल ऐप्स अब तक नहीं बने हैं कि आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल एक प्रोसेसर मोबाइल के अंदर यहाँ पे चाहिए होगा। तो वो जो भी 14 pro की वो रहने वाली है वही 15 pro की यहाँ पे रहने वाली है, प्रोसेसर स्पीड यहाँ पे रहने वाली है। सिर्फ बेंच मार्क्स के अंदर डिफरेंस आ जाएगा, वो नंबर्स का डिफरेंस होता है, बाकी परफॉर्मेंस में कोई भी डिफरेंस यहाँ पे नहीं होता। और एक थोड़ा सा यहाँ पे डिजाइन में हल्का सा चेंज आएगा, हल्का सा जो बैकग्राउंड में हल्का सा कर्व यहाँ पे आ जाएगा। मैं तो मैं ये चीज़ और बोलना चाहूँगा, कोई भी बंदा ये नहीं बोलता है कि 14 pro का डिज़ाइन खराब है, किसी ने भी, मुझे तो आज तक ऐसा नहीं मिला है कोई कि जो बोले कि 14 pro का डिज़ाइन यहाँ पे खराब है या फिर 14 pro max का डिज़ाइन यहाँ पे खराब है। आप लोगों को अगर मेरी तरफ से अगर आप एक सजेशन मांगना चाहते हो, लास्ट एक फाइनल रिव्यू मांगना चाहते हो, तो अगर आप 15 के लिए वेट कर रहे हो तो आप वेट कर सकते हो, अगर आप 15 प्लस के लिए वेट कर रहे हो तो आप वेट कर सकते हो। लेकिन अगर 15 ultra लॉन्च होता है ना, अगर अल्ट्रा लॉन्च हुआ, अगर आप उसके लिए वेट कर रहे हो तो आप वो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास प्राइस इतना पैसा होगा तो आप वहाँ पे ले सकते हो। लेकिन अगर आप 15 pro और 15 pro max के लिए वेट कर रहे हो ना, तो आपको कोई वेट यहाँ पे नहीं करना चाहिए। आप उससे अच्छा ये है कि आप अभी 14 pro या फिर 14 pro max खरीद लो, आपको एक अच्छी प्राइसिंग पे यहाँ पे मिल जाएगा। अदरवाइज बाद में उसको है ना apple डिसकंटिन्यू भी कर देता है। जैसे ही 15 सीरीज का लॉन्च होगा तो वो प्रो सीरीज को डिसकंटिन्यू कर देगा, 14 pro या फिर प्रो मैक्स को डिसकंटिन्यू कर देगा। तो आप लोगों को मैं ये सजेस्ट करना चाहता हूँ कि तो अभी अगर आप हो पा रहा है तो 14 pro खरीद लो, प्राइसिंग अच्छी आपको मिल जाएगी। क्योंकि है ना हो सकता है 15 pro max में आ जाए पेरिस्कोपिक लेंस, लेकिन 15 pro के अंदर तो अब इम्पॉसिबल है, अगर अल्ट्रा आता है तो इम्पॉसिबल है, तो वहाँ पैसा वेस्ट करने में कोई फायदा नहीं है। मैं मेरे दोस्त को भी बोल रहा हूँ, आप लोग कमेंट करके भी उसे ये चीज़ बोल सकते हो। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना और मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। आप लोग कमेंट जरूर करना। तो बाय बाय।